सन 1702 में इंग्लेंड में एक थॉमस बजबी नाम का एक कातिल था उसने अपनी बीबी के पिता का कतल किया था जिसके लिए उसे फांसी की सज़त सुनाई गई मनने से पहले उसकी अंती मिच्छा थी कि उसे अपनी मन पसंद जगा पर अपनी मन पसंद कुरसी पर बैठ कर खाना खाना था खाना कदम करने के बाद वह जब खड़ा हुआ तो उसने कहा कि इस कुर्सी पर जो बैठेगा या बैठने की कोशिस करेगा वह तुरंत मारा जाएगा तब कुछ समय पच्चाद जब सेकंड वर्ल्ड वार में रॉयल फोर्स के दो पाइलेट एक पब में आए और उस कुर्सी पर बैठे तो उनकी उसी दिन कार एक्सिडेंट में मौत हुई और यॉर्क सहर के म्यूजियम में इस चेयर को रखा गया है और यह जमीन से इतनी उचाई पर टांगी गई है जिससे कि इस पर कोई भी बैठने की कोशिस ना करें ऐसे ही रोचक तथ्यों को जानने के लिए हमाई चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को प्रेस कर ले थैंक्यू फॉर वाचिंग